कि एक हेड़ पांप है उसमें पाने नहीं आ रहा है चापागल नहीं चल लाइनों को पारी बाहर से लाना पड़ता और रिस्ट करना पड़ता है बाहर जाने के लिए मना है तो आप देख रहे हैं साथी हूं मैं जविंदर सिंग लड़ू इस वक्त हम है पटना सिटी इस्तित्य कोटगस चौकी के आप इन करेंगे गली में तो एक विद्याले के प्रांगर में चार विद्याले है अनोकी विद्याले है वो सरकारी है उस विद्याले का नाम बतला देना चाहता हूं महिला चर्का समीती उची विद्याले पटना सिटी उर्दू विद्याले पटना सिटी और प्रात्मिक विद्याले चार विद्याले संचालित हैं चारों विद्याले में चातन लोग आती है पटון करने के आथे हैं मजयदार बास है वो छी इस आपको बतला देना चाहता हूं यह दखिए यह हैंड यह चापकल कल चार विद्याले का इनने की पीड़ा कॉन सुने विदारते 16 से वी पूछ लेते हैं जो साइब जो सब्सक्राइब गए को सब्सक्राइब पराथा जैस्ट करना पड़ता है में पढं़ास पी कदते हैं हमलों पानी बाहर से लाग कर थी क्या नोग को यह पर तो अच्छा रहाता है यहां पानी चापाकल नहीं चलता है नहीं चलता है तुम क्या नाम हुआ है तो फिर हम लोगों जो पानी लाते हैं नहीं से घुशाद को कorda सुपरानी चोप्रत शिटी आस चापा नीच कोतिर श्हुंत को सब्सक्राइब कर नाम से पानी का विवस्ताँ नहीं यह पूरों है 122 साससे लाने हो दिक्कत भी बहुत इंत्याइव क्मार जी समझ और यह समाफ वेख्क Teraz comprendre house ये चापा कल पिछले छे महिना से खराब बंद पड़ा है अब छातर छातरा है जाए तो कहां जाए प्यास लगती है तो घर से जो बाटल जो बोतल लेके आते हैं उनका प्यास साथ में बिजाते हैं इस्कूल का जो विवस्ता है उस पर भी निरबर है लेकिन ज़रा सोची है इतनी बड़ी स्कूल है और खास करके एक विद्याले के पड़ांगर में चार विद्याले है तो बच्चे बच्चिया जाएंगे कहां हमारी कोई शिकायत नहीं है चाहे वो सरकार से हो या फिर सिक्षा विवाक के जो बड़े बड़े पदादिकारी हो जैसे केके पाठक जी हो इस विद्याले में आए और यहां का हाल बेहाल देखेंगे तो ही आपको समझ पाएंगे SSI2 आप देखते रहिए जहीं